Hello friend, आप देख रहे हो हमारे चैनल Grow Books. तो आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है Creative Schools. इसका मतलब आइए स्कूलों को एक नई नज़र से देखें। इनका लेखक का नाम है Ken Robinson एंड लव अरोनिका। तो चलिए बुक को आपको दो लफ्ज़ों में बताते हैं। Creative Schools 2015 में हम शिक्षा को बांटने बदलने के तरीके के बारे में सीखेंगे। ये सबक शिक्षा के हर एक स्तर और स्टूडेंट्स की हर एक ज़रूरत के बारे में हमें बताते हैं। इन्हें पढ़कर हम सीखेंगे कि कैसे हम स्टूडेंट्स को इस हर पल बदलती दुनिया में सफल होने के लिए तैयार कर सकते हैं। या किसके लिए है? टीचर, पेरेंट्स और स्टूडेंट्स के लिए। वे जो शिक्षा को अलग नज़र से देखना चाहते हैं, वे जो बच्चों को आने वाले वक्त के लिए तैयार करना चाहते हैं। अध्याय नंबर एक, क्रिएटिव स्कूल क्रांति के साथ जुड़े। ज़्यादातर स्कूल में बच्चों को इस तरह से पढ़ाया जाता है जिससे वो बोर हो जाते हैं। स्कूल से मज़ेदार नहीं होते, लेकिन हम क्रिएटिव स्कूल की मदद से इन्हें मज़ेदार बना सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम दो घंटे की जगह चार घंटे आर्ट की क्लास चलाएं। इसका मतलब है कि हम स्कूल्स को पूरी तरह से बदल कर एक नए तरीके से बच्चों को पढ़ाएं। ज़्यादातर बच्चों को स्कूल के सख्त नियम और परीक्षा नहीं पसंद है। हम इन्हें सुधार कर हर एक बच्चे के सीखने के लिए एक माहौल तैयार करेंगे। इससे बच्चे, टीचर, पेरेंट्स और स्कूल सभी लोग सीख सकते हैं। इसके अलावा आप सीखेंगे कि हमारे स्कूल अच्छा क्यों क्यों नहीं लगते। इंडिया के एक गरीब इलाके में लगाए गए कंप्यूटर से हमें बच्चों के स्वभाव के बारे में क्या जानने को मिलता है। स्टूडेंट्स के द्वारा कैसे एक स्कूल चलाया जाता है। अध्याय नंबर दो, इंडस्ट्री को जिस चीज़ की ज़रूरत है स्कूल में वही पढ़ाया जाता है। जिन स्कूल्स को हम आज अपने आसपास देखते हैं, उन स्कूल में इंडस्ट्री की ज़रूरतों को ध्यान में रखकर बच्चों को शिक्षा दी जाती है, जिससे वो उन कंपनियों के लिए एक अच्छे एम्प्लॉय बन सके। इन स्कूल्स में बच्चों के हुनर को निखारा नहीं जाता। अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में मॉडर्न स्कूल्स का जन्म हुआ। इससे पहले सिर्फ सिर्फ कुछ लोगों को ही फॉर्मल एजुकेशन दी जाती थी, लेकिन इंडस्ट्रीज़ के आने से इन स्कूल्स की मांग बढ़ गई। इंडस्ट्री में बहुत सारे ऐसे वर्कर्स की ज़रूरत थी जिन्हें पढ़ना लिखना और मैथ्स सॉल्व करना आता है।
इसलिए पश्चिमी देश की सरकार ने ऐसे स्कूल्स बनाए जहाँ पर फैक्ट्री में काम करने वाले वर्कर्स को पढ़ाया जाए। स्कूलों को भी एक फैक्ट्री की तरह बनाया जा, बनाया गया, जहाँ पर एक ही तरह के लोगों को कंपनी में काम करने के लिए तैयार किया जाता था। इन स्कूल्स स्कूल्स को एक स्टैंड मूवमेंट से जोड़ दिया गया। ये स्टैंडर्ड मूवमेंट्स स्कूल्स को काबू करने के लिए बड़े बड़े कारोबारियों द्वारा चलाए जाते थे। इनकी शुरुआत 1980 के दशक में हो चुकी थी, लेकिन 2000 में इस मूवमेंट को बढ़ावा मिला, जब यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड किंगडम और जर्मनी जर्मनी पीसा टेस्ट में बुरी तरह से फेल हो गए। अपने ख़राब रिजल्ट को देखकर इन देशों ने एक ऐसे तरीके की तलाश की जिससे ये अपने स्टूडेंट्स के परफॉर्मेंस को सुधार सुधार सके। इसलिए उन्होंने ऐसे स्कूल्स को बढ़ावा देना शुरू किया जिसमें उनके ज़रूरतों के हिसाब से बच्चों को पढ़ाया जाए। इन स्कूल्स में बच्चों के टेस्ट मार्क्स के हिसाब से उन्हें ग्रेड्स दिए जाते हैं। स्टूडेंट्स के ग्रेड के हिसाब से उन्हें इंडस्ट्री की अलग अलग ज़रूरतों के लिए ट्रेन किया जाता है। मतलब अच्छे ग्रेड्स वाले स्टूडेंट्स को इंजीनियर और ख़राब ग्रेड्स वाले स्टूडेंट्स को वर्कर बनाने की ट्रेनिंग दी जाती है। अध्याय नंबर तीन। सबको एक तरह की शिक्षा देने से बहुत ही भी समस्याएँ हो सकती हैं। अगर आप एक नया कंप्यूटर कुछ लोगों को दे तो आप देखेंगे कि हर एक आदमी उसे अलग तरीके से इस्तेमाल करना सीखता है। कुछ लोग पहले उसका मैनुअल पढ़ेंगे, कुछ लोग इंटरनेट से उसके बारे में जानकारी निकालेंगे और कुछ लोग उसे ओपन करके उसके साथ खेलने लगेंगे। इससे हमें यह पता चलता है कि हर आदमी की अपनी समझ होती है और वह उसी समझ की मदद से चीज़ों को सीखता है। लेकिन स्कूल के साथ ऐसा नहीं है। स्कूल्स में बच्चों को ऐसे पढ़ाया जाता है जैसे उन सबके सीखने का तरीका एक ही हो। उन सभी को क्लास में ज़बरदस्ती बैठाकर टीचर की बातें सुनाई जाती है। हमारे स्कूल बच्चों को उनकी उम्र के हिसाब से अलग अलग क्लास में डालते हैं, न कि उनके हुनर के हिसाब से। उनके ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चा एक ही चीज़ को एक ही उम्र में सीख सके। कुछ बच्चे छोटी उम्र में ही मैथ से अच्छे होते हैं, लेकिन उन्हें पढ़ने में परेशानी होती है, जबकि दूसरे के साथ बिल्कुल उल्टा होता है। अगर हम ऐसा एजु, एजुकेशन सिस्टम बनाए जहाँ पर बच्चों को उनके एक्सरसाइज और टेस्ट मार्क के हिसाब से जज किए जाए तो हम उनकी क्रिएटिविटी को ख़त्म कर देंगे। इससे हम उनके सीखने की इच्छा को मार देंगे। 2012 में अमेरिका के हाई स्कूल के 17 परसेंट स्टूडेंट्स अच्छे से लिख और पढ़ नहीं पा रहे थे, जबकि 18 से 24 की उम्र के लड़के लड़कियों में से 21 परसेंट बच्चे मैप पर पैसिफिक ओशियन नहीं दिखा पाए। जब सिंगिंग या क्रिएटिव वर्किंग की बात आती है तो ये बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन स्टूडेंट मूवमेंट के स्कूल्स की मांग की वजह से इन बच्चों का टैलेंट ख़त्म होता जा रहा है।
इसकी वजह से ज़्यादातर बच्चे नौकरी नहीं पाते और अपनी ही सोसाइटी में एक कैदी बनकर रह जाते हैं। इस मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम में ज़्यादातर बच्चे फेल हो जाते हैं और अगर वो किसी तरह के पास भी होते हैं तो उन्हें भी बेरोजगारी से जूझना पड़ता है। <clears throat> इतनी सारी समस्याओं को हल करने के लिए हमें कुछ कदम उठाने होंगे। अध्याय नंबर चार, हम एजुकेशन को हम एजुकेशन को ऑर्गेनिक फार्मिंग के चार सिद्धांतों की मदद से सुधार सकते हैं। हमारा एजुकेशन सिस्टम मवेशी पालन के जैसा है। जब जब तक जानवर तेज़ी से बढ़ रहे हैं तब तक किसानों को कोई परेशानी नहीं होती। किसानों को सिर्फ जानवरों के बड़े होने और अपने फ़ायदे से मतलब है। इसी तरह हमारे एजुकेशन सिस्टम को भी सिर्फ मार्क्स और डिग्री से ही मतलब है। हमने देखा है कि कैसे हमारा एजुकेशन सिस्टम से हमें नुकसान हो रहा है। हम इससे हो रही परेशानियों से निपटने के लिए ऑर्गेनिक फार्मिंग के सिद्धांतों का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑर्गेनिक फार्मिंग के चार सिद्धांत हैं: हेल्थ, इकोलॉजी, फेयरनेस और केयर। इन सभी सिद्धांतों का इस्तेमाल करने से हम सबका फ़ायदा होता है। इसमें पौधों को नेचुरल तरीक़ों से बड़ा किया जाता है, जिसमें हमें और हमारी आने वाली पीढ़ियों को कोई नुकसान नहीं होता। जब हम इन सिद्धांतों को एजुकेशन में लगाते हैं तो हमें वैसे ही रिजल्ट मिलते हैं। मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम में बच्चों को सिर्फ पढ़ाने, लिखने या खेलकूद में अच्छा बनाया जाता है, जबकि ऑर्गेनिक स्कूल्स में बच्चों को शारीरिक और मानसिक रूप से एक होशियार और सेहतमंद इंसान बनाया जाता है। ऑर्गेनिक एजुकेशन हर स्टूडेंट की काबिलियत को निखारने के लिए इकोलॉजिकल सिस्टम का भी इस्तेमाल किया जाता है। गैंग प्राइमरी स्कूल नॉटिंघम एक ऐसा स्कूल है जिसे बच्चों जिसे बच्चे एक शहर की तरह चलते हैं। इस स्कूल में एक काउंसिल, एक न्यूज़पेपर और एक फूड मार्केट है, जिसमें बच्चे अलग अलग काम करके बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। ऑर्गेनिक एजुकेशन से हम हर एक बच्चे पर ध्यान दे सकते हैं। यहाँ के टीचर बच्चों के सीखने के लिए अलग अलग माहौल तैयार करते हैं और प्यार से उनकी देखभाल करते हैं। मगर क्या आप एक ऐसे स्कूल टीचर हैं जहाँ ऑर्गेनिक एजुकेशन नहीं है? अपने स्टूडेंट्स को अच्छे से पढ़ाने के लिए टीचर को ऐसा क्या करना चाहिए जिसमें उनके स्टूडेंट्स बोर ना हो? आने वाले सबक में हम इन सवालों पर नज़र डालेंगे। <clears throat> अध्याय नंबर पाँच, बच्चों में सीखने की भूख होती है। टीचर्स का काम है कि वो बच्चों को सही रास्ता दिखाए। बच्चों में सीखने की भूख होती है। वो दो या तीन साल के होने तक अपनी भाषा को अच्छे से बोलना सीख लेते हैं। वो किसी नई चीज़ को देखकर उत्सुक हो जाते हैं और उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर आप किसी क्लास में जाए तो आप देखेंगे कि वहाँ पर बच्चे बोर हो जाते हैं और उनका कुछ भी सीखने का मन नहीं करता। उन्हें जिस तरह से सब कुछ सिखाया जाता है ये उसी का नतीजा है। छोटे बच्चे के साथ साथ बड़े बच्चों में ये भी भूख होती है कि सुगाता मित्र न्यूकी कैसट यूनिवर्सिटी में टेक्नोलॉजी के प्रोफेसर हैं। उन्होंने इंडिया के गरीब इलाके में कंप्यूटर लगवाया। उस कंप्यूटर में सब कुछ इंग्लिश भाषा में लिखा था, जो वहाँ के बच्चे नहीं जानते थे, लेकिन कुछ ही घंटों में पाया कि बच्चे उस कंप्यूटर को इस्तेमाल करना सीख गए। उन्हें गेम खेलना और गाना रिकॉर्ड करना आ गया। इससे हम ये कह सकते हैं कि बच्चे सीखने के लिए शुरुआत से ही उत्सुक रहते हैं और एक टीचर का काम है कि वो इस उत्सुकता को बनाए रखे। उसे एक माली की तरह होना चाहिए जो पौधा को ज़बरदस्ती बड़ा ना करके उन्हें प्यार से बड़ा करता है। टीचर को बच्चे की इस उत्सुकता का इस्तेमाल कर उन्हें चीज़ों को सीखना चाहिए। जैसे कि अगर किसी बच्चों को बेसबॉल खेलना पसंद है तो टीचर को उसे फिजिक्स के वो रूल्स बताने चाहिए जिससे वो कर्व बॉल को आसानी से हिट कर सके। अच्छे टीचर्स जानते हैं कि उनके बच्चे अलग अलग तरीके से सीखते हैं। उन्हें पता है कि कुछ बच्चे बताने से सीख जाएंगे जबकि दूसरों को करके दिखाना होगा। टीचर्स को अपने बच्चों के अंदर ये विश्वास जगाना चाहिए कि वो बहुत कुछ कर सकते हैं। वो खुद पर विश्वास कर और शांत रहकर सब कुछ हासिल कर सकते हैं। अध्याय नंबर छः। स्कूल्स को बच्चों में आठ अलग अलग क्षमताएं विकसित करनी चाहिए। बच्चों को पढ़ा बच्चों को पढ़ाते वक्त हमें यह ध्यान में रखना चाहिए कि हम अपने बच्चों को क्या सिखाना चाहते हैं। हम उन्हें फ्रेंच और एलजेब्रा एलजेब्रा जैसे सब्जेक्ट न पढ़ाकर उन्हें क्षमताएं विकसित करनी चाहिए। हम नहीं जानते कि भविष्य में क्या होने वाला है। हम ये भी नहीं जानते कि आने वाले समय में ये सब्जेक्ट बच्चे के काम आएंगे या नहीं। इसलिए हमें बच्चों में क्षमताएं विकसित कर उन्हें हर हालात के लिए तैयार करना चाहिए। स्कूल्स को बच्चों स्कूल्स को बच्चों में आठ क्षमताएं विकसित करना चाहिए। इन्हें एट सी भी कहा जाता है, जिसमें पहला नाम है उत्सुकता यानी क्यूरोसिटी का आता है। हमें बच्चों को दुनिया पर ध्यान देकर उन चीज़ों के बारे में सवाल पूछने के लिए कहना चाहिए जो उन्हें नहीं समझ में आ रहा आ रहा है या जिसके बारे में वो जानना चाहते हैं। स्कूल्स को बच्चों में क्रिएटिविटी यानी रचनात्मक लानी चाहिए, जिससे वो खुद के नए आइडियाज़ बनाकर उन्हें अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सके। हमने आज तक जितनी भी खोजें की ये सब क्रिएटिविटी के ही नतीजे हैं। बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी लाने से हम उन्हें आने वाली नई नई परेशानियों से निपटने के काबिल बना सकते हैं। तीसरी क्षमता है आलोचना, यानी हमें बच्चों को हर चीज़ पर सवाल उठाने और उसकी अच्छाई और बुराई पहचानने के काबिल बनाना चाहिए, जिससे वो अलग अलग हालातों में सही और गलत का फैसला कर सके। हम सभी स्कूल से बहुत सारी उम्मीदें करते हैं। एक स्कूल के चार काम होते हैं। बच्चों के हुनर को निखार कर उन्हें उनके मनपसंद काम में माहिर बनाना, बच्चों में क्रिएटिविटी लाना जिससे हमारे देश और अच्छे और क्वालिफाइड वर्कर्स मिल सके, बच्चों को अपनी और दूसरे की सभ्यता और संस्कृति की इज्जत करना सिखाना चाहिए।
बच्चों को एक अच्छा नागरिक बनाना, इसलिए हमें बच्चों के अंदर दूसरी क्षमताएं विकसित करनी चाहिए। आइए देखते हैं कि बाकी की पांच क्षमताएं क्या है। बातचीत करने का हुनर यानी कम्युनिकेशन स्किल्स। हमें बच्चों को अपने विचारों को दूसरे के सामने रखने के काबिल बनाना चाहिए। हमें उन्हें अपने विचारों को स्पीच, गाने और आर्ट की मदद से लोगों तक पहुंचाने के काबिल बनाना चाहिए। एक साथ काम करना यानी कोलैबोरेशन। हमें बच्चों को एक साथ टीम में काम करना सिखाना चाहिए, न कि उन्हें एक दूसरे से कंपटीशन करना। अच्छे स्कूल्स बच्चों को टीम प्रोजेक्ट दिए जाते हैं, जिसमें बच्चे एक दूसरे के साथ मिलकर किसी समस्या को सुलझाने की कोशिश करते हैं। दया तुल दयालुता यानी कंपैशन। हमें बच्चों को दूसरे की भावनाओं को समझने के काबिल बनाना चाहिए। उन्हें पता होना चाहिए कि परेशान होना क्या होता है, जिससे वो कभी दूसरे को परेशान न करे, बल्कि उनकी मदद करे। मानसिक संतुलन बनाना यानी कंपोजर। हमें बच्चों को ध्यान के ज़रिए खुद पर काबू पाना सिखाना चाहिए, जिससे वो अपने अंदर की भावनाओं को समझकर उन पर काबू पा सके। नागरिकता यानी सिटीज सिटीजनशिप। हमें बच्चों को राजनीति भी सिखानी चाहिए, जिसमें ये जान सके कि उनका देश कैसे चलता है। इससे वो अपने देश के हित के लिए काम करना सीखकर अन्याय को ख़त्म करने की कोशिश कर सकते हैं। कुल मिलाकर हमारे स्कूलों में सभी को एक ही तरह से पढ़ाया जा रहा है और यह तरीका काम नहीं कर रहा। हमें यह बात समझ जाना चाहिए कि हर बच्चे के सीखने के तरीके अलग अलग होते हैं। हमें एक ऐसा एजुकेशन सिस्टम चाहिए जो हर बच्चे के हुनर और काबिलियत को निखारे। क्या करे? अपने स्टूडेंट्स के एक दूसरे से सीखने दे। अगर स्टूडेंट्स को उनके दोस्त समझाए तो उन्हें सारी बातें अच्छे से समझ में आती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनके दोस्त ने उन चीज़ों को अभी अभी सीखा है। उन्हें पता है कि उसमें क्या समझना मुश्किल है। तो अगली बार अगर आप किसी को कोई हार्ड टॉपिक समझाना चाहे तो उसे एक ऐसे स्टूडेंट से समझाने को कहिए जिसने उसे अभी भी सीखा हो।